हेलो दोस्तों, तो आज हम पढ़ने वाले हैं चैप्टर नंबर नाइन के आगे का कॉन्सेप्ट यार। तो हमने लास्ट क्लास में रिफ्रैक्शन स्टार्ट करा था और उसके बाद हमने रिफ्रैक्टिव इंडेक्स नाम का टॉपिक पढ़ा था। तो हमने कुछ क्वेश्चंस भी करे थे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के, लेकिन आज हम पढ़ने वाले हैं लेंस के बारे में। तो हमने जैसे रिफ्लेक्शन शुरू करा था तो हमने पहले मिरर पढ़ा था, लेकिन अब हमने जब रिफ्रैक्शन शुरू करा है तो रिफ्रैक्शन का कॉन्सेप्ट समझने के लिए हमें पढ़ना पड़ेगा लेंस के बारे में। तो आज हम लेंस पढ़ेंगे और लेंस का इंट्रो समझेंगे, ठीक है। अब बात यह है कि जो लेंस है ना यार, <clears throat> तो जैसे मिरर के हम रिफ्लेक्शन पढ़ते थे, दिमाग लगाना, जब हम रिफ्लेक्शन पढ़ते थे तो रिफ्लेक्शन के अंदर दो कॉन्सेप्ट थे, ठीक, मतलब दो तरह के मिरर्स यूज़ करते थे हम, स्फेरिकल मिरर और प्लेन मिरर। लेकिन स्फेरिकल मिरर की अगर बात की जाए तो रिफ्लेक्शन फिनोमिना समझने के लिए हमें यूज़ करना पड़ता था स्फेरिकल मिरर। अब जो स्फेरिकल मिरर है ना यार, वो दो तरीके का होता है, एक होता है कनकेव और एक होता है कन्वेक्स। मिरर बनाए कैसे जाते हैं? मिरर बनाए जाते हैं उसके एक साइड पेंट करके। तो एक साइड मान लो एक साइड सिंपल सरफेस है, एक साइड हमने उसके पेंट कर दिया, तो जो रिफ्लेक्टिंग साइड है वहाँ से लाइट आएगी और टकरा के वापस चली जाएगी। लेकिन हम अगर पेंट ना करें उसके एक साइड पर तो वो क्या होगा, वो बिहेव करेगा एक लेंस की तरह, मतलब वो ट्रांसपेरेंट हो जाएगा, ओपैक नहीं रहेगा, ट्रांसपेरेंट हो जाएगा और लाइट उसके आर पार होने लगेगी। और जब लाइट are पार हो रही है तो बैंड होके जाएगी, इसी वजह से रिफ्लेक्शन फिनोमिना ऑपरेट होगा। तो रिफ्लेक्शन फिनोमिना को समझने के लिए हम किसका यूज़ करते हैं, लेंसेज का यूज़ करते हैं, ठीक है। अच्छा, अब हमें समझना है रिफ्रैक्शन फिनोमिना, और रिफ्रैक्शन फिनोमिना समझने के लिए हम यूज़ करेंगे लेंस। और लेंस भी होते हैं दो तरीके के, वही स्फेरिकल लेंस वो होते हैं दो तरीके के, एक है कनकेव और एक है कन्वेक्स, ठीक है। अब समझो ज़रा ध्यान से यार। अब हम लेंसेज के बारे में जब हम बात करते हैं ना यार, तो लेंसेज जो होते हैं वो भी स्फेयर से काट के बनाए जाते हैं। हमने क्या पढ़ा था, एक स्फेयर है, हमने उसको बीच में से कट करा तो इसका एक सरफेस ऐसे मिल गया, उसके अंदर पेंट कर दोगे तो एक अलग मिरर बनेगा, उसके बाहर पेंट कर दोगे तो अलग मिरर बनेगा। तो कहने का मतलब अगर अंदर पेंट कर दोगे तो कन्वेक्स बनता था, बाहर पेंट कर दोगे तो कनकेव बनता था। लेकिन अगर आप पेंट ना करके उसके जो दो सरफेस है उनको अगर अपोजिट साइड से ले लिया जाए या फिर ऐसे में ले लिया जाए तो दो तरह के मिरर बनेंगे, सॉरी दो तरह के लेंस बनेंगे। लेकिन असलियत में लेंस एक ही सरफेस का होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। असलियत में लेंस एक ही सरफेस का होता है, लेकिन हम उसको यूज डबल सरफेस के साथ करते हैं। तो इसीलिए अगर मान लो एक लेंस होता तो उसका एक फोकस होता, लेकिन अब आप दो सरफेस को एक साथ यूज़ करें तो बाईफोकल हो जाएगा, क्लियर। लेकिन हम नॉर्मली यूज़ यही करते हैं, इसलिए बाईफोकल नहीं बोलते, हम सीधा उसको लेंस ही बोलते हैं, क्लियर है बात। अब जो ये लेंस बनाया जा रहा है ये दो तरीके का लेंस है, ठीक है। एक है कन्वेक्स लेंस और एक है कनकेव लेंस। समझो ज़रा ध्यान से, एक है कन्वेक्स लेंस और एक है कनकेव लेंस। कन्वेक्स लेंस जो होता है, कन्वेक्स लेंस एक ऐसा लेंस है जो एजिस से थिन होता है और मिड में से थिक होता है। एजिस मतलब कोनों से थिन होगा और बीच में से थिक होगा। ऐसे लेंस को क्या बोला जाता है, ऐसे लेंस को बोला जाता है कन्वेक्स लेंस। दूसरी तरफ एक जो लेंस है वो बीच में से थिन है और एजिस से थिक है, ऐसे लेंस को क्या बोला जाएगा, कनकेव लेंस बोला जाएगा।
क्लियर है बात? तो एक लेंस हमारा बीच में से थिन है, ठीक है, सॉरी बीच में से थिक है और एजिस से थिक थिन है, तो उसको बोलेंगे कन्वेक्स। और अगर एक अपोजिट डायरेक्शन में काम कर रहा है, बीच में से थिन है लेकिन एजिस से थिक है, तो उसको क्या बोला जाएगा? कनकेव बोला जाएगा। पक्का क्लियर? ये दो तरीके के लेंस है। अब तुम्हें याद होगा जब हम मिरर पढ़ रहे थे तो हमने मिरर के साथ क्या करा था, सबसे पहले उसकी पोजीशन समझी थी कि अगर एक मिरर है उसमें अलग अलग लोकेशंस और अलग अलग पोजीशंस कैसे काम कर रही होंगी। लेकिन अभी हम जो काम करने वाले हैं वो कन्वेक्स के साथ काम करेंगे और कनकेव के साथ काम करेंगे। पक्का क्लियर है? लेकिन पहले आपको लेंसेज समझने पड़ेंगे। लेंसेज के अंदर जो लेंस बीच में से थिक है, एजिस से थिन है, वो कन्वेक्स, और इसका अपोजिट बीच में से थिन है और एजिस से थिक है वो कनकेव। पक्का क्लियर है? अब हम एक एक करके लोकेशन समझेंगे और आपको एक साथ समझ में आएगा, ठीक है। जैसे हमने मिरर में समझे थे कि ये प्रिंसिपल एक्सिस है, ये पोल है, ये फोकस है, ये ये है वगैरह वगैरह, वैसे ही करेंगे हम, ठीक है। लेकिन एक चीज़ याद रखना, बार बार मैं बोल रहा हूँ कि इसका जो मिरर है, ओ सॉरी लेंसेज है, उसके दो सरफेस है। एक सरफेस ये वाली है जिसकी वजह से एक सर्कल यहाँ पे बनेगा, और एक सरफेस ये वाली है जिसकी एक सरफेस यहाँ पर बनेगा। क्लियर? वैसे यहाँ पर भी है, इसका एक सरफेस ये रहा जिसकी वजह से एक सर्कल यहाँ पे बन रहा है, क्लियर, और एक सरफेस इधर की तरफ बन रहा है। क्लियर? इस बात का आपको ध्यान रखना पड़ेगा। पक्का क्लियर है? चलो अब एक साथ समझते हैं दो चीज़ों को, कनकेव और कन्वेक्स को एक साथ समझते हैं और एक साथ काम करते हैं। तो ये रहा कन्वेक्स, क्लियर, और ये रहा कनकेव, ठीक है। तो ये है कन्वेक्स लेंस और ये है कनकेव लेंस, ठीक। अब हम बात करेंगे इसके पोजीशंस की, इसके अंदर कौन कौन सी दो पोजीशन, अलग अलग पोजीशंस हैं। तो सुनो यार, हम एक इमेजिनरी लाइन बनाते हैं एक मिरर के ऊपर भी। हम क्या करते थे, जैसे मिरर होता है उसके बीच में से एक इमेजिनरी लाइन बनाते थे ताकि हम सारे पॉइंट्स को क्या कर सके, लोकेट कर सके डिफरेंट लोकेशंस पर। इसीलिए हम क्या बनाते थे, एक इमेजिनरी लाइन बनाते थे जिसमें हम सारे पॉइंट्स लोकेट करें। वैसे यहाँ पर भी हम क्या करेंगे, एक इमेजिनरी लाइन बनाएंगे जिसको बोला जाता है प्रिंसिपल एक्सिस। क्या बोला जाता है इसको? Principal axis. तो ये है एक लाइन जिसको बोलते हैं प्रिंसिपल एक्सिस, और ये है एक लाइन जिसको बोला जाता है प्रिंसिपल एक्सिस। एक ऐसी लाइन, डेफिनेशन मैंने आपको वहाँ पे दे रखी है, मिरर वाला कॉन्सेप्ट आप देखोगे टेलीग्राम चैनल पे आपको सारे पीडीएफ पुराने मिल जाएंगे, तो वहाँ पे जाके अगर आप देखोगे तो वहाँ पे आपको मिल जाएगी इन सब की डेफिनेशन। तो प्रिंसिपल एक्सिस एक इमेजिनरी लाइन जो सेंटर ऑफ the lens या मिरर में से पास होती है, जिस पर सारे पॉइंट लोकेट किए जाते हैं। कितना क्लियर? अब मिरर और हमारा जो प्रिंसिपल एक्सिस होता था जहाँ पर मिलता था हम उस पॉइंट को बोलते थे पोल। वैसे अगर आप लेंस को देखोगे तो लेंस के अंदर भी एक सेंटर पॉइंट है, हम बना नहीं रहे हैं वो, आप बना सकते हो आपकी मर्जी, आप एक स्केल रखे यहाँ पे लाइन खींच सकते हो बिल्कुल सेंटर से। लेकिन यहाँ पर से एक सेंटर से एक लाइन पास हो रही है, वैसे यहाँ से भी एक लाइन पास हो रही है। तो ये जो पॉइंट जहाँ पे दोनों मिल रहे हैं, इस पॉइंट को क्या बोला जाता है, जैसे वहाँ पर दोनों पॉइंट जब मिलते हैं तो उसको बोला जाता था ऑप्टिकल सेंटर, सॉरी पोल। यहाँ पे बोला जाता है ऑप्टिकल सेंटर, जिसको ओ से डिनोट किया जाता है। किससे डिनोट किया जाता है? ओ से। ओ का मतलब क्या है?
ऑप्टिकल सेंटर। अच्छा यहाँ पे नहीं लिखते यार, फिर आपको कंफ्यूजन होगी, ठीक है। ओ का मतलब मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, ओ का मतलब है ऑप्टिकल सेंटर। क्लियर है बात? आगे सुनो, अभी अभी मैंने पिछले वाले स्लाइड पे बताया वो ये कि ये भी एक सर्कल बना रहा होता है, ठीक है, और यहाँ पे भी एक सर्कल बन रहा होता है। अब खुद सोचो, अगर ये एक सर्कल है, ठीक है, तो इसका एक फोकस, एक सेंटर पॉइंट रहेगा, और अगर ये एक सर्कल है तो इसका भी एक सेंटर पॉइंट रहेगा। पक्का क्लियर? सेम लॉजिक यहाँ पर है, पक्का क्लियर है। जब ये एक सर्कल है तो इसका एक सेंटर पॉइंट यहाँ पे होगा, और जब ये एक सर्कल है तो एक सेंटर पॉइंट यहाँ पर होगा। पक्का क्लियर? वैसे ही यहाँ पर भी ऐसे कर रहे हैं हम, ठीक है। अगर आप इस वाले को देखोगे तो इसका सर्कल इधर की तरफ पूरा हो रहा है, हो रहा है कि नहीं हो रहा? और इस वाले को देखोगे तो इसका एक सर्कल इधर की तरफ पूरा हो रहा है, जिसकी वजह से जो इनका पॉइंट है वो कहाँ पर आ जाता है, इनका एक पॉइंट ये एकदम सेंटर पर आता है, और इधर की तरफ से देखोगे तो इसका एक इधर की तरफ सेंटर आता है, तो इसके दो साइड पर है, है कि नहीं? सेम यहाँ पर है। अगर आप इसको देखोगे तो इसके पॉइंट्स को देखोगे तो इसका एक सर्कल इधर की तरफ पूरा हो रहा है और इसका एक सर्कल इधर की तरफ पूरा हो रहा है, हो रहा है कि नहीं हो रहा? क्लियर? तो इसका एक सेंटर पॉइंट ये रहा और इसका एक सेंटर पॉइंट ये रहा, तो इसमें दो सेंटर पॉइंट्स काम करते हैं। पक्का क्लियर? ठीक है। तो जो बिल्कुल सर्कल का एक जो सेंटर होता है उसका नाम हम क्या रखते थे? उसका नाम रखते थे सेंटर ऑफ कर्वेचर। होता था कि नहीं होता था? अभी यहाँ पे नाम अलग होता है, लेकिन अभी के लिए मैं आपके लिए सेंटर ऑफ कर्वेचर ही लिख रहा हूँ समझाने के लिए। तो अभी के लिए हम इसको सी ही लिख रहे हैं, ठीक है, तो कंफ्यूज मत होना, हम बाद में भी इसको चेंज करेंगे। पक्का क्लियर है? और इधर भी क्या होगा, ये सी ही होगा, अभी हम इसको चेंज करेंगे लेकिन, ठीक। अच्छा, अब याद करो मिरर में पोल से अगर आप निकलते थे और सेंटर ऑफ कर्वेचर से आप निकलते थे तो एकदम मिड पॉइंट पर होता है ना होमवर्क, आपके स्कूल में एक होमवर्क दिया गया, आपने दोस्त ने बोला, आपके दोस्त ने बोला, तो उन्होंने बोला यार बहुत धूप हो रही है यार, है ना। तो आपके दोस्त ने बोला कि एक काम करते हैं, मैं भी अपने घर से तेरे घर नहीं आ रहा, तू मेरे घर से अपने घर मेरे घर नहीं आ रहा, तो हम दोनों एक सेंटर पॉइंट में मिलते हैं। तो आप दोनों एक सेम टाइम पे सेम स्पीड से निकले, एकदम सेंटर पे आके मिलोगे। उस सेंटर का नाम क्या है? उस सेंटर का नाम है फोकस। क्या नाम है उसका? फोकस पॉइंट है। तो ये रहा मान लो वो फोकस। क्लियर? वैसे इधर भी एक फोकस होगा, तो यहाँ पे बिल्कुल सेंटर पे क्या होगा, एक फोकस होगा। यहाँ पर भी देखा जाए तो एकदम सेंटर पे फोकस होगा और यहाँ पे भी एक सेंटर पे एकदम फोकस होगा। बताओ समझ में आया कि नहीं आया? अब बात इंपॉर्टेंट यहाँ पे यही है, यहाँ पर क्या होता है यार, जो फोकस होता है ना, हम उसको फोकस तो बोलते हैं, लेकिन तुम्हें पता होगा वहाँ पर भी पोल से लेके फोकस तक का जो डिस्टेंस होता था वो वो उसका बिल्कुल बराबर होता था फोकस से सेंटर ऑफ कर्वेचर। इसका मतलब पोल से फोकस अगर दो सेंटीमीटर है तो फोकस से सेंटर ऑफ कर्वेचर भी दो सेंटीमीटर होगा, तो उसको बिल्कुल डबल होता था। सेम यहाँ पर भी है, क्योंकि मिड पॉइंट है ना, तो सेम यहाँ पर भी है। तो एक चीज़ सोचो, अगर मैं इसको बोलूँ एफ तो मैं इसको बोल सकता हूँ दुगना ऑफ एफ, बिल्कुल बोल सकता हूँ। अगर मैं इसको बोलूँ एफ तो मैं इसको बोल सकता हूँ दुगना ऑफ एफ, बिल्कुल बोल सकता हूँ। लेकिन दोनों तरफ ये काम कर नहीं सकते, इसीलिए हमने इसको बोला एफ वन और इधर वाली साइड को बोला एफ टू। दोनों में ऐसे ही होगा, इधर वाली साइड is F one और इधर वाली साइड is F two.
समझ में आ गया मैंने क्या बोला? लेकिन अब इंपॉर्टेंट बात यह है कि हम इस सेंटर ऑफ कर्वेचर के नाम को बदलने वाले हैं, ठीक है। इस सेंटर ऑफ कर्वेचर के नाम का हम क्या करने वाले हैं, इसको चेंज करने वाले हैं, ठीक है। देखते हैं जरा ध्यान से, सुनो। सेंटर ऑफ कर्वेचर का अब ये दुगना ऑफ एफ वन है, तो इसको मैं लिख सकता हूँ दुगना ऑफ एफ वन, क्लियर। यहाँ से ये इसका दुगना है तो इसको लिख सकता हूँ दुगना ऑफ एफ टू, क्लियर। वैसे इधर देखो, ये दुगना ऑफ एफ वन और ये दुगना मतलब two times of F two होगा कि नहीं होगा, सही बात है। तो यहाँ से ये नाम आया, तो यहाँ पे सेंटर ऑफ कर्वेचर ना बोल के दोस्तों हम इसको क्या बोलते हैं, हम इसको बोलते हैं दुगना of F one and F two. और यहाँ पे दो पॉइंट्स है। अच्छा, हमको अभी साइड वाली एक्सिस की जरूरत है नहीं, तो ये डॉटेड लाइन मैंने बना रखी है, आपका मन करेगा तो आप इसको मिटा भी सकते हो, ठीक है। इन सबको आप क्या कर सकते हो, मिटा भी सकते हो, ठीक है। मैं कुछ कुछ मिटा रहा हूँ जानबूझ के, ताकि आपको बाद में जब ये देखो आप पी डी एफ तो आपको याद रहे मैंने ये बनाया था। पक्का क्लियर है? चलो ठीक है। <clears throat> समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ? तो कहने का मतलब ये पॉइंट्स हैं इसके, तो ये पॉइंट्स कैसे बने अब याद रखो। अब एक इंपॉर्टेंट बात और समझो, और वो इंपॉर्टेंट बात क्या है वो ये है, सुनो। देखो, अगर तुम्हें याद होगा कन्वेक्स और कनकेव का मिरर वाला केस, तो कनकेव में जो फोकस होता था ना वो हमेशा इधर की तरफ होता था, मतलब अगर आप सामने से देख रहे हो तो आपके लेफ्ट हैंड साइड पे होता था, और कन्वेक्स का जो फोकस होता था वो राइट हैंड साइड पे होता था। इसमें तो दोनों फोकस हैं, हम किसको मानेंगे? तो याद रखना अभी मिरर की तरह ही आपको फॉलो करना है। मिरर में कनकेव का जो फोकस होता था वो लेफ्ट हैंड साइड पे होता था, तो इसका मेन फोकस जो है वो अभी भी यही है, पक्का क्लियर। और कनकेव सॉरी कन्वेक्स मिरर में फोकस इधर होता था, तो इसका अभी भी मेन फोकस यही वाला है, याद रहे ये बात। मेन फोकस याद रखना, फोकस ये भी है और फोकस ये भी है, लेकिन मेन फोकस ये है। वैसे इसके अंदर फोकस ये भी है और ये भी है, लेकिन मेन फोकस ये है, पक्का क्लियर है, समझ में आ गया। तो यहाँ तक हमने लास्ट क्लास में पढ़, ओ सॉरी यहाँ तक हमने मिरर के कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग पढ़ा है, और यहाँ तक तुम्हें समझ में आना चाहिए लेंस के बारे में। तो ये है ऊपर वाला कन्वेक्स और नीचे वाला है कनकेव। तो इसका मतलब कहने का ये है कि अगर आप एक कनकेव मिरर बना रहे हो तो कनकेव मिरर वो मिरर होता है जो बीच में से थिन होता है और एजिस से थिक होता है, जैसे कि ये। और अगर आप कन्वेक्स मिरर बना रहे हो जो एजिस से थिन होगा और बीच में से थिक होगा, जिसका मतलब है ये, उनके सेंटर से एक लाइन जाती है जिसका नाम है प्रिंसिपल एक्सिस, और जहाँ पर मिरर और प्रिंसिपल एक्सिस मिलते हैं, सॉरी लेंस और प्रिंसिपल एक्सिस मिलते हैं, उसको कहते हैं ऑप्टिकल सेंटर। समझ में आ गया मैंने क्या बोला? और ऑप्टिकल सेंटर से जब आप एक सर्कल पूरा बनाओगे दोनों तरफ, तो दोनों तरफ जो पॉइंट्स आएंगे उनका नाम होना चाहिए सेंटर ऑफ कर्वेचर। लेकिन हमने फोकस के अकॉर्डिंग कर दिया, तो पोल से लेकर सॉरी ऑप्टिकल सेंटर से लेकर बिल्कुल एज तक जो सेंटर पॉइंट है वो फोकस, उनके ठीक मिड पॉइंट है फोकस। तो इधर क्या बन गया F one and F two, और इसका दुगना एफ वन दुगना ऑफ एफ टू, इधर वैसी एफ वन दुगना of F one, F two दुगना ऑफ एफ टू, इस तरीके से कॉन्सेप्ट बनेगा।
बताओ समझ में आया कि नहीं आया? पक्का क्लियर है? तो इस तरीके से ये मिरर्स और लेंसेज काम करते हैं और इस तरीके से कॉन्सेप्ट बनता है। क्लियर है बात? अब हम बात करेंगे कि इनमें से कौन कन्वर्जिंग है और कौन डाइवर्जिंग है। ठीक, याद करो जब हमने मिरर पढ़ा था, ठीक है, तो मिरर के अंदर याद करना, मिरर के अंदर कनकेव मिरर कन्वर्जिंग हुआ करता था। मैं लिख देता हूँ इस बात को, मिरर के अंदर इन मिरर्स कनकेव जो होता था वो कन्वर्जिंग होता था, कंफ्यूज मत होना बाद में, ठीक है। और कन्वेक्स जो होता था वो डाइवर्जिंग होता था। लेकिन अभी हम बात इसकी नहीं कर रहे, अभी हम बात किसकी कर रहे हैं, अभी हम बात कर रहे हैं लेंसेज की। तो चलो सेम तरीके से जैसे वहाँ पे समझा था वैसे ही यहाँ पर हम सेम तरीका फॉलो करेंगे, लेकिन इस बार लेंस के लिए काम करेंगे, ठीक है। तो अगर आप ध्यान से समझोगे तो ये है कन्वेक्स लेंस और ये है कनकेव लेंस। क्लियर? इनके सेंटर से एक लाइन जा रही है जिसका नाम है प्रिंसिपल एक्सिस, इनके सेंटर से एक लाइन जा रही है जिसका नाम है प्रिंसिपल एक्सिस, बिल्कुल सेंटर वाले पॉइंट का नाम है ऑप्टिकल सेंटर, ठीक है। ये है एफ वन, ये है दुगना ऑफ एफ वन, ये है एफ टू, ये है दुगना ऑफ एफ टू, ये है एफ वन, ये है दुगना ऑफ एफ वन, ये है एफ टू और ये है दुगना ऑफ एफ टू। क्लियर है बात? एक चीज़ और याद रखो, मान लो एक कनकेव मिरर है, इधर पेंट हो रखा है, तो इधर जब लाइट जाती थी और अगर हमको इधर का कॉन्सेप्ट दिखाना होता तो हम डॉटेड लाइन यूज़ करते थे, ठीक है। अब इस वाले केस में असलियत में लाइन तो जा सकती है, तो असलियत में लाइट पार होगी। अगर आपको ये दिखाना है, इंपॉर्टेंट बात है, लाइट तो इस बार आर पार होगी, तो इधर की तरफ जो लाइट जाएगी वो बिल्कुल सही आएगी। अगर लाइट गलती से पास वापस आ रही है, जैसे कनकेव में टकरा के वापस आती थी, तो आप उसको प्रॉपर तरीके से दिखाते थे, लेकिन अगर उधर जाती थी तो डॉटेड दिखाते थे, क्योंकि असलियत में उधर लाइट जा नहीं सकती है। लेंसेज में तो जा सकती है, लेंसेज में उल्टा वापस नहीं आ सकते, तो इसीलिए उधर जो लाइन जाएगी वो बिल्कुल सही बनेगी और जो वापस आएगी वो डॉटेड बनेगी। मिरर में उल्टा केस होता था, लेंस में उल्टा है, तो जो वापस आएगी रे वो डॉटेड लाइन बनेगी, क्योंकि डॉटेड असलियत में आ नहीं सकती लेंस में, क्योंकि वो तो आर पार होगी। तो अगर आप डॉटेड दिखा रहे हो, वो सॉरी वापस आते हुए दिखा रहे हो, तो आपको डॉटेड लाइन यूज़ करनी पड़ेगी, क्योंकि ऐसे लाइट आ नहीं रही है, ऐसा फील हो रहा है, और जब फील होता है तब आप डॉटेड लाइन यूज़ करते हो। क्लियर है बात? चलो देखते हैं। अब बात करते हैं कनकेव और कन्वेक्स कैसे काम करते हैं, ठीक। तो कन्वेक्स तो सिंपल है भाई, अगर कोई ray parallel to the principal axis आती है, ये उसको कन्वर्ज करेगा, क्योंकि ये क्या है, एक कन्वेक्स लेंस है, और कन्वेक्स लेंस is converging, अभी बताया। ये क्या है, एक कनकेव लेंस है जो कि डाइवर्जिंग होता है। चलो देखते हैं। तो अगर कोई ray parallel to the principal axis है, अगर कोई ray parallel to the principal axis है और वो एकदम सेंटर पे टकराती है, एकदम याद रखना एकदम सेंटर पे टकरानी चाहिए, ठीक है, टेन सेंटर पे अगर वो रे टकराती है, ठीक है, तो वो फोकस से पास होगी और यहाँ से पास होके जाएगी। क्लियर है बात? दोबारा समझ लो, ठीक है। एक और लाइन आप बना सकते हो लेकिन मैं नीचे से बना रहा हूँ। तो अगर कोई रे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आती है और कन्वेक्स लेंस से टकराती है तो वो कन्वर्ज होगी और वो रे फोकस से पास होगी। इजी, पक्का क्लियर है? याद रखना जो रे आप बैंड करोगे वो हमेशा रे जो है बिल्कुल सेंटर से बैंड करोगे, तब जाके इधर या इधर कहीं पे भी बैंड करनी है आपको, बिल्कुल सेंटर से करोगे आप। क्लियर है? अब आते हैं कनकेव पे। तो कन्वेक्स लेंस क्या करता है, सारी पैरेलल रे, अब मैं तो मैंने दो बनाई, आप चार बना दो, दस बना दो, पचास बना दो, सारी रे आके यहीं से पास होंगी फोकस से। तो एक सारी रेस को क्या कर रहा है, एक जगह पे लेकर आ रहा है, that is converging lens है ये। मिरर की अगर बात, सॉरी इसकी कनकेव की बात क्या अगर की जाए तो अगर कोई ray parallel to the principal axis है और कनकेव लेंस से टकराती है तो इसका मेन फोकस तो ये है, इसका मेन फोकस इधर था ना भाई, तो भाई उधर गई, सही भी है, इसका मेन फोकस तो ये है और ये डाइवर्जिंग लेंस है, तो इसकी जो रेज है वो क्या हो जाएंगी, वो डाइवर्ज हो जाएंगी। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। एक बात याद रखना, ये जैसे मैंने इसमें बताया मैं इसमें ही बता रहा हूँ। जैसे मान लो ये कनकेव है, ठीक है, कोई रे यहाँ से जा रही है तो ये गलत है, पक्का क्लियर। अगर कोई रे यहाँ से, सॉरी मैंने बता दिया, अगर कोई रे मान लो फॉर एग्जांपल यहाँ से जा रही है तो ये भी गलत है। क्लियर। रे बिल्कुल नीट एंड क्लीन सेंटर से होकर चाहे कहीं पे भी जाना है उसको, वहां पर से जाएगी वो, और एरोस तो बनाना ही है। ये रे बिल्कुल सही है, पक्का क्लियर, बिल्कुल सेंटर से आपको मोड़नी है उसको, ठीक। तो चलो वापस दोबारा एक और एक और केस बनाते हैं। तो अगर कोई ray parallel to the principal axis और कनकेव लेंस से टकराती है तो वो डाइवर्ज हो जाएगी, तो डाइवर्ज तो होगी लेकिन अपीयर तो होगी फोकस से पास होते हुए, और इधर की इसका मेन फोकस ये वाला है, तो इधर जब आएगी तो मैंने क्या बोला, रे असलियत में जाती है मिरर से, मिरर में उधर की तरफ डॉटेड लाइन यूज़ करते थे क्योंकि उधर रे जाती नहीं थी, इसमें इधर रे रुकती नहीं है, तो इधर आपको डॉटेड रे यूज़ करनी पड़ेगी और आपको दिखाना पड़ेगा कि रे जो आई वो तो डाइवर्ज होकर चली भी गई, लेकिन हमें ऐसा लग रहा है कि वो फोकस से पास हो रही है, और वैसे ही इसके साथ भी ऐसे ही होगा। क्लियर है बात? तो अगर आप ध्यान से देखोगे तो इसके अंदर सारी रे एक जगह पे आके मिल रही है, इसलिए convex is a converging lens, convex is a converging lens, ठीक, but concave is a diverging lens. क्यों है डाइवर्जिंग लेंस? क्योंकि जो रे आई इसने उसको क्या कर दिया, और ज़्यादा फैला दिया, पैरेलल रेज आई उनको और ज़्यादा फैला दिया, ठीक है, ये रेज आई इनको मिला दिया। बहुत इंपॉर्टेंट है आगे की एप्लीकेशंस में। तो ये है आपके लिए कनकेव और कन्वेक्स का कॉन्सेप्ट, कब वो कन्वर्ज होती है, कब वो डाइवर्ज होती है, कब वो कैसे काम करती है, ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। क्लियर है बात? तो अगर आपको ये समझ में आ गया तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है। तो बस याद रखना मिरर से उल्टा है। मिरर में अभी बताया आपको मिरर के अंदर जो कनकेव होता था वो कन्वर्जिंग होता था, यहाँ पर जो कनकेव है वो डाइवर्जिंग है। पक्का क्लियर? ये उल्टा हो जाता है यहाँ पर काम। समझ में आ गया ना क्या बोला? इसीलिए कई बार बोला जाता है ना हमारे को एक्सपेरिमेंट में कि एक मैग्नीफाइंग ग्लास लो और एक पेपर पे पॉइंट आउट करो सनलाइट की रेज, तो जो मैग्नीफाइंग ग्लास ग्लास है वो क्या है, वो एक लेंस की तरह है और सारी रेज को एक जगह पे मिला रहा है। तो वो कौन सा लेंस है? वो वो है कन्वेक्स लेंस। तो सारी सूरज की जो रेज आ रही है, सन की जो रेज आ रही है, उन सबको लेकर आता है और सारी रेज को एक पॉइंट पे मिलाता है, that is focus. और उस फोकस वाले जहाँ पे भी ये फोकस है उसका अगर उसी पॉइंट पे अगर आप पेज रख दोगे तो सारी रेज जो हीट रेज है वो सारी एक पॉइंट पे हीट पैदा करने लग जाएंगी और कागज़ बर्न करने लगेगा। ये इस वजह से हो रहा है, कोई मैजिक नहीं है ना, वो इस वजह से ऐसा हो रहा है। क्लियर है बात? तो ये कॉन्सेप्ट है लेंसेज का, और आपको समझाने के लिए यहाँ पे कुछ कॉन्सेप्ट्स भी लिखे गए हैं, कनकेव और कन्वेक्स के बीच में डिफरेंस। ठीक है, तो कन्वेक्स का क्या है, कन्वर्जिंग लेंस है, कनकेव क्या है, एक डाइवर्जिंग लेंस है, बता दिया। ठीक, कन्वेक्स जो होता है वो थिक होता है मिडल से और थिन होता है एजिस से, इसका मतलब ये कुछ इस तरीके से दिखाई देता है। लेकिन ये थिन होता है मिडल से और थिक होता है एजिस से, तो इसका मतलब ये इस तरीके से दिखाई देता है। क्लियर है बात? दूसरा, it converts all the parallel rays at focus, ये सारी पैरेलल रेज को फोकस पे मिलाता है, ये रहा। और ये क्या करता है, उल्टा करता है, सारी रेज को फैलाता है, लेकिन पीछे मोड़ोगे तो फोकस पे आके मिलाएगा। ये रहा इसका फोकस और ये रहा इसका फोकस। पक्का क्लियर है? ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है यार, अगर यहाँ तक इसको दिक्कत है तो आराम से कमेंट सेक्शन में डालना, हम इसका आंसर देंगे। ठीक है, तो मैं वीडियोस डाल ही रहा हूँ, ठीक है। <clears throat> लेकिन जो वो यार वो बहुत ज़्यादा मैसेज आ रहे थे कि वो कमेंट में भी एक, मतलब एक दो बच्चों ने लिखा कि उसके अंदर वो ह्यूमन आई, तो वो थोड़ा भी पॉसिबल नहीं पहले, क्योंकि ये चैप्टर लंबा चैप्टर है, इसको पहले ख़त्म करो अच्छे से, ह्यूमन आई आराम से किया जा सकता है। तो अभी अपने मिड टर्म के एग्जाम्स को थोड़ा सा कम स्ट्रेस देकर मेन एग्जाम के बारे में सोचो, क्योंकि हम उसी तरीके से करा पाएंगे। ठीक है, चलो बाय बाय। ठीक है, इसको पढ़ो, शेयर करो, बाय बाय।